नमस्कार, आप देख रहे हैं Media Nai subah, मैं हूँ हमवीर सिंह। आप तो जानते हैं हम भारत के कोने कोने में घूमते रहते हैं, ऐसे लोगों की तलाश करते हैं जिन्होंने समाज के लिए कुछ काम किया है। और आज हमारी तलाश पूरी हुई है, गाजियाबाद डिस्ट्रिक्ट में हम बैठे हुए हैं। हमारे साथ हैं बहुत ही फेमस मनोज पंडित नाम है इनका। आप तो जानते हैं वो उन्होंने बहुत सारे सेक्टरों में काम किया है। वो कार्टूनिस्ट भी रहे हैं, बहुत अच्छे कलाकार रहे हैं, टीचर रहे हैं और अभी वो अभिनेता हैं। तो सर से उनके बारे में और डिटेल में जानकारी चाहेंगे और वो उनसे पूछेंगे कि यहाँ तक उनका जो सफ़र रहा है, क्या-क्या विशेष बात आपको बताएँगे जिससे कि आपको भी कुछ मौका मिले कुछ सीखने का। सर आपका स्वागत है फेस टू फेस में।
जी नमस्कार नमस्कार।
तो मैं ये जानना चाहता हूँ सर, जहाँ तक जैसा कि ये मनोज पंडित एक बहुत फेमस नाम हो चुका है आज की डेट में, आपका सबसे शुरुआती सफ़र कैसा रहा और आज मनोज पंडित जी कहाँ बैठे?
बहुत अच्छा प्रश्न है आपका। पहले तो सब दर्शकों को मेरा नमस्कार। और मैं ये बताना चाहता हूँ कि सबसे पहले मैं कार्टूनिस्ट रहा और पटना आर्ट्स कॉलेज से B F A bachelor of fine arts किया। लगातार कार्टून की जगत में, अखबारों में, मासिक पत्रिकाएँ, चिल्ड्रंस बुक, कई किताबें, उसमें कंप्यूटर से और हाथ से कार्टून बनाता रहा और इसमें सहयोग हमारी पत्नी अनीता जी करती रही। हम दोनों साथ चलते रहे। उसी समय चलते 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 फिर गवर्नमेंट जॉब भी किया, कई चीज़ें आई सामने। फिर मैं आज के डेट में फ़िल्म अभिनेता हूँ और कई फ़िल्में किया।
जी।
आ, मेरी कई भोजपुरी फ़िल्में हिट भी रही हैं और हिंदी फ़िल्में भी हिट रही हैं। तो आज मैं जहाँ भी हूँ आपके सामने बैठा हूँ, अपने घर के सोफे पर ही बैठा हूँ, लेकिन जो आप प्रश्न है कि आप कहाँ हैं, आज मैं आप ही के बीच में बैठा हूँ।
जी सर। जी जी।
आप ही ने बैठाया है मुझे। आप अगर मुझे नहीं देखते, मुझे कौन जानता।
जी सर, मैं जैसे कि हमारे कार्यक्रम के माध्यम से हम दर्शकों को कुछ ना कुछ सिखाने की कोशिश करते हैं, कुछ ना कुछ उनके फ़ायदे की बात करते हैं। जैसा कि आपका फील्ड पहले रहा है, आप कार्टूनिस्ट रहे, कलाकार रहे, टीचर भी रहे, तो इस फील्ड में जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, उनको क्या मैसेज सुझाव देना चाहेंगे आप?
अच्छा, हाँ, सबसे पहले चीज़ की इस फील्ड में, ख़ास करके अभिनय के फील्ड में या कार्टून की जगत में?
कार्टूनिस्ट के फील्ड में, टीचिंग के फील्ड में जो बच्चे अपना फ्यूचर बनाना चाहते हैं, जो बहुत अच्छी ड्राइंग करते हैं, तो वो अपना फ्यूचर कहाँ तक बना सकते हैं उस सेक्टर में?
अच्छा, हाँ, जो हाँ, बहुत अच्छा प्रश्न है ये कि बच्चे कहाँ तक बना सकते हैं। एक्चुअली क्या है, <clears throat> लोग कहते हैं कि बाय बर्थ आर्ट आता है, लेकिन मेरा मानना है बाय बर्थ तो है ही, लेकिन घर से भी चीज़ें आती हैं और बच्चे के अंदर पहले से
जी।
एक मनोवृत्ति होती है कि मुझे आर्ट करना है, ड्राइंग करना है, तो घर वाले जो गार्जियन हैं उन्हें पता नहीं चलता। एक्चुअली आज से कई वर्ष पहले मीडिया कम थे, सोशल मीडियाज़ नहीं थे, कई चीज़ें नहीं थे, अखबार थे, थोड़े बहुत टीवी थे, थोड़े बहुत ये थे, इसलिए गार्जियन को उतना पता नहीं होता था कि किसका कहाँ कोर्स है और इसकी क्या-क्या स्कोप है।
जी।
आज जो समय बदल गया, आप देखेंगे सोशल साइट पे जाएंगे, सोशल मीडिया, हर कोई कहीं ना कहीं से जुड़ा है। आपको किसी भी कॉलेज का इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप एक बार उंगली क्लिक करो, नेट हो आपके पास, पूरा इन्फॉर्मेशन आपके पास।
जी।
वो समय और आज के समय में बहुत फ़र्क आ गया है, लेकिन आर्ट तब भी वही था, आज भी वही है, सिर्फ माध्यम का फ़र्क आया है।
जी।
अब बच्चों एजुकेशन के साथ साथ जो बेसिक एजुकेशन है वो कंप्लीट ज़रूर करें। कम से कम वैसे तो बैचलर ऑफ फाइन आर्ट्स इसकी शिक्षा होती है, उसके बाद मास्टर्स डिग्री। अब मुझे लोग डॉक्टर मनोज कुमार पंडित के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि एक यूनिवर्सिटी ने मुझे डॉक्टरेट की उपाधि भी इसी फील्ड के लिए दिया है।
जी। जी।
तो जब आप बीएफए करने के लिए जाते हैं, जब बच्चों को देखते हैं कि घर में कहीं दीवारों पे चित्र बना रहे हैं या अपने होमवर्क में चित्र बना रहे हैं, तो माता-पिता को चाहिए कि उस बच्चे से बात करें, बेटा आपको क्या करना है। अब उससे जुड़े लोगों तक उस बच्चे को पहुंचाएं। हो सकता है उस बच्चे के अंदर एक ऐसी आर्ट डेवलप हो रही हो जो माता-पिता नहीं देखे हैं।
जी। जी।
वो सोच रहे हैं मेरा बेटा डॉक्टर बन जाए, वो सोच रहे हैं इंजीनियर बन जाए, पायलट बन जाए, या जो अभी चल रहा है वो बन जाए, लेकिन ये नहीं सोच रहे हैं कि कलाकार भी बन सकता है।
जी।
तो जब आप गार्जियन को मैं बोलना चाह रहा हूँ, जब बच्चे को कलाकार बनाने जाते हैं और उसके अंदर की चीज़ों को देखते हैं तो वो अपने मन की चीज़ों को बाहर निकालता है। जब निकालता है तो उसके लिए प्रॉपर कोर्स है।
अच्छा।
जो थोड़े बहुत इधर उधर काम करते हैं ठीक है, नहीं प्रॉपर कोर्स है, कहीं कहीं पाँच साल का है, कहीं कहीं चार वर्ष का है।
जी।
तो वहाँ पे अपीयर होना पड़ता है, टेस्ट देने पड़ते हैं, उसके बाद आप उसमें जाते हैं, दाखिला लेते हैं। वहाँ टीचर्स हैं, सब चुनिंदा चुनिंदा टीचर टीचर टीचर्स और खुद मेरे टीचर जो हैं चुनिंदा हैं आप प्रोफेसर श्याम शर्मा, अभी पद्मश्री मिला, वो मेरे टीचर हैं।
हम्म। जी।
उनका पैर छू छू के तो मैं यहाँ तक पहुँचा।
जी।
आज भी वो आशीर्वाद देते रहते हैं और इस चैनल को देख रहे होंगे, वो बहुत आशीर्वाद दे रहे होंगे, क्योंकि वो टीचर ही बता पाते हैं कि आप किस दिशा में जा रहे हो।
जी। जी। मतलब इस फील्ड में भी जो बच्चे होशियार हैं, टैलेंटेड हैं ड्राइंग में, तो वो अपना फ्यूचर बना सकते हैं।
बहुत बहुत बड़ा बना सकते हैं। आप सोचिए, जो जो हमारे टीचर हैं प्रोफेसर श्याम शर्मा, पद्मश्री हैं, अभी ओल्ड एज हैं, अभी भी पेंटिंग कर रहे हैं, काम लगातार कर रहे हैं, कई बार हमेशा विदेश यात्रा करते रहते हैं।
हम्म। जी जी। जी। जी।
हमारे कॉलेज के लेक्चरर रहे, खुद मैं टीचर रहा। टीचर तो एक सेकेंडरी है, प्राइमरी है कि जब आप पेंटिंग करते हो, गैलरीज हैं तमाम, कई तरह के बड़े बड़े गैलरीज हैं, वहाँ जाएं, अपने आर्ट को दिखाएं। वहाँ जब दिखाते हैं तो गैलरी के संचालक जो हैं वो आपको स्पॉन्सर भी करते हैं, कई बारी आपसे ख़रीद भी लेते हैं। कई बारी ऐसा होता है, आजकल तो बदलता हुआ समय है, हर लोग बड़े बड़े मकान बना रहे हैं, बिल्डर्स हैं, वो लोग पेंटिंग्स को ख़रीदते हैं।
जी।
यहाँ से एक स्कोप बनता है, बाहर जाने का स्कोप बनता है और आर्ट लेवल बहुत है।
जी जी। अब हम सर बात करेंगे जिस तरह से आप अब एक अभिनेता भी हैं, तो सबसे पहली फ़िल्म कौन सी रही और बड़ी बड़ी फ़िल्में आपकी कौन कौन सी आई हैं और कौन सी आने वाली हैं?
अच्छा, सबसे पहले हमारी लोकल जो इधर के एक बड़े स्टार हैं उत्तर कुमार जी, उनके साथ हमारी रही डियर वर्सेस बियर, पुलिस वाले के रोल में था।
हम्म, जी।
फिर यहाँ से हमारी सफ़र शुरू होती है। मैं पढ़ा रहा था एक इंस्टीट्यूट में, एनिमेशन फॉर एक्टिंग।
जी।
तो वहाँ शीशे मतलब शीशा से एक डायरेक्टर ने देखा और मुझे ऑफ़र किया कि भाई आप अच्छा एक्टिंग करते हो, क्या आप करोगे एक्टिंग?
हम्म। हम्म।
उस डायरेक्टर का नाम है, राइटर थे वो, अब डायरेक्टर हो गए, अखिलेश पांडे।
जी।
हमने बोला कि हाँ एक फ़िल्म तो किया हूँ, छोटे मोटे सीरियल किया हूँ। तो नहीं, एक रवि किशन जी की फ़िल्म है, उसमें मास्टर का रोल है।
हम्म। अच्छा।
तो मैंने बोला मास्टर तो अभी हूँ ही, मैं पढ़ा ही रहा हूँ।
हम्म, बहुत बढ़िया।
तो खैर उन्होंने ऑडिशन दिलवाया, फिर डायरेक्टर से मिलवाया, हर्ष आनंद जी उसके डायरेक्टर हैं, रवि किशन जी उसमें हैं, ब्रजेश त्रिपाठी हैं, अंजना सिंह जी हैं और दो चार बड़े बड़े लोग हैं।
हम्म।
और उसकी एक गाना बहुत पॉपुलर कोई धन धन करके आप दर्शकों को दिखा सकते हैं, यूट्यूब पर भी पड़ा हुआ है, काफ़ी चर्चित हुई वो फिल्म।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसमें मैं पिता के रोल में हूँ और मैं तो पहले मास्टर के रोल में गया था, लेकिन उन्होंने मेरे परफॉर्मेंस देखा तो क्या करे, नहीं नहीं ये मेरा वो मा, मास्टर तो है ही है, लेकिन अभी इस बाप का रोल करेगा।
सर फ़िल्म का नाम क्या था?
आपको वो फिल्म का नाम है लव और राजनीति।
जी।
उसमें बहुत शानदार डायलॉग भी हैं हमारे, थोड़े एग्रेसिव रोल भी हैं, लगातार कि हम तहार मरट नरटिया चीप दी, कुछ इस तरीके के डायलॉग्स हैं, आप कुछ वीडियोस देखेंगे तो इस तरीके का उसमें रहा है।
अच्छा। हम्म।
उसके बाद हमारी फिल्म आई एक और बहुत अच्छी फिल्म मोनालिसा के साथ, दरोगा चले ससुराल।
अच्छा, भोजपुरी है भी।
वो भी भोजपुरी। और संजोग की बात है कि मैं जहाँ रहता हूँ वसुंधरा में, यहाँ भी उसकी शूट हुए, गाज़ियाबाद में शूट हुए, दिल्ली एनसीआर में हुए, दिल्ली में हुए, कई जगह शूट हुए।
हम्म। जी। हम्म हम्म,
इसमें अली खान जी भी हैं, मैं हूँ, खुद निर्माता हैं, वो हीरो हैं, तो इसमें तमाम लोग हैं।
जी। हम्म।
और उदित नारायण जी भी शायद गाना गाए हैं इसमें, और सीमा सिंह हैं, और काफ़ी अच्छे पॉपुलर सॉन्ग भी हुए थे।
अच्छा।
चिकन बटर न खैला हो तो वो देह चिकनाइल बा, इस तरीके का गाना है उसमें जो पॉपुलर हुआ था।
जी। हम्म।
फिर उसके बाद हमारी कई फिल्में हैं।
हम्म हम्म।
रिसेंटली अभी हमारी फिल्म आई एक मेरे ऊपर बेस्ट फ़िल्म आई थी प्रतिघात, उस फ़िल्म का निर्माता है दयाशंकर गुप्ता।
जी।
जिस स्कूल से मैं पास किया था उसी स्कूल से वो सीनियर थे हमारे।
जी।
कहते थे जहिया पैसा कमाए वो न रे तहिया तोरा लेके फ़िल्म बनबो, मतलब मज़ाक किए थे।
हम्म।
और रियली पैसा कमाया और मेरी फ़िल्म को देखा लव लव और राजनीति थिएटर में, सिनेमा हॉल में, तो उन्होंने फ़ोन किया, तुम कहाँ हो?
हम्म। हम्म।
हमने बताया दिल्ली में हूँ। अरे यार तो तुमको तो मैंने एक बार मज़ाक में बोला था, अब मुझे फ़िल्म बनाना है।
हम्म।
तो फ़िल्म थी प्रतिघात, उसमें खलनायक प्रधान फ़िल्म है, हीरो तो डाल्टनगंज के ही हैं कमल रंजीत जी।
हम्म।
तो दया भैया ने कहा कि हाँ तुमको लेके बनाऊंगा, और उन्होंने बनाया। मेरी पत्नी तब तक हमारे साथ जुड़ी हुई थी और एक दो फ़िल्म वो कर चुकी थी और प्रोजेक्ट को देखना शुरू की थी।
हम्म।
तो उनकी पहली फ़िल्म थी ये प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के लिए प्रतिघात, और यहाँ से दिल्ली से भी और बाहर से भी कुछ कलाकार को वहाँ लेके झारखंड गया और फिर वहाँ शूट हुई और पॉपुलर भी हुई।
अच्छा।
लॉकडाउन में भी चली, टीवी पे भी चली, सिनेमा हॉल में भी चले। मैं उसमें एक बहुत खतरनाक कैरेक्टर में हूँ।
ये सर हिंदी फ़िल्म है या फिर भोजपुरी?
ये ये भोजपुरी है।
अच्छा, प्रतिघात भी।
तो हाँ, प्रतिघात भोजपुरी है और बहुत जगह रिलीज हुई, अभी यूट्यूब पर भी पड़ी है।
जी।
इसमें मैं राणा एक कैरेक्टर है, यशवंत राणा नाम बा हमार। <laughs> कुछ इस तरीके से डायलॉग्स हैं। फिर इसके बाद चलता रहा सब सफ़र।
हम्म।
डिफरेंट आई हिंदी फ़िल्म जो एम एक्स प्लेयर पे है, उसमें मेरा एक डायलॉग है,
अच्छा। हम्म।
हिंदी फ़िल्म है, डायलॉग बहुत बहुत ही अच्छा, दरोगा का है, दरोगा बाबू होश में रहा, बिहार से लेके बंगाल तक, बंगाल से लेके झारखंड तक, ये दीदी और भैया है ना, समझे, हमरे इशारे पे काम करते हैं। तो इस तरीके का, हाँ डिफरेंट का डायलॉग है, कुछ इस तरीके का दरोगा को धमकाना है, ये सब करना है।
ये डिफरेंट का डायलॉग है ये। हम्म।
तो कुछ मॉब लिंचिंग पे था। अभी रिसेंटली हमारी फ़िल्म एक आई थी, राजपाल जी हैं, मैं हूँ, नत्था हैं, जॉनी लीवर हैं, उपासना सिंह हैं, श्याम सुंदर ओझा जी अब तो रहे नहीं, स्वर्गीय हो गए, और सुरेंद्र पाल जी हैं, और अक्षय चतुर्वेदी जी हैं, वो भी हैं।
अच्छा।
मैं इसमें एक ठेकेदार हूँ, भ्रष्ट ठेकेदार।
जो सफ़ाई कर्मी सफ़ाई करते हैं और गटर में गिर जाते हैं, मर जाते हैं, उनके लाइफ पर आधारित है। इसके निर्माता हैं डॉक्टर अवनीश सिंह, वो आईएएस अधिकारी थे।
फ़िल्म।
वो हमारी फ़िल्म को देखा और फिर मुझे एक कैरेक्टर दिया और इसमें सुदेश भोसले जी भी गाना गाए हैं, मैं नाचा हूँ, होली का सॉन्ग है, अरे ज़बरदस्त नाचा हूँ, खूब नाचा हूँ।
हम्म। हम्म।
और इस फ़िल्म को, फ़िल्म रिलीज़ होने के बाद इस क्षेत्र के लिए हमारी पत्नी को फिर एक जिम्मेवारी दी गई, मीडिया को देखिए और थोड़ा भीड़ को जुटाइए।
हम्म।
और ये तीन हफ़्ते तक फ़िल्म सिनेमा हॉल में चली थी यहाँ, हाँ, मल्टीप्लेक्स में लगी थी और फ़िल्म अच्छी चली।
अच्छा।
अब बहुत जल्दी वो ओ टी टी और टीवी चैनल्स पे आने वाले हैं, बहुत जल्दी आने वाले हैं।
आने वाली है।
उसके बाद अभी हमारी एक फ़िल्म आने वाली है सितमगर। अब ये भोजपुरी है।
अच्छा।
हाँ, अब ये एक ग्रामीण जो मुखिया होते हैं ना, वो कैसे आतंक फैलाते हैं,
हम्म। अच्छा, उसके ऊपर आधारित है ये।
उस पर आधारित है।
हम्म।
किसान आत्महत्या करता है तो किसान जो आत्महत्या करता है, करवाते तो यही है,
हम्म। पॉलिटिशियन।
हाँ, लेकिन वो आत्महत्या पे चला जाता है।
हम्म।
तो इस तरीके की फ़िल्म है। इसके प्रोजेक्ट मैनेजर हमारी धर्मपत्नी ही रही और हीरो झारखंड के हैं और उसके डायरेक्टर कोलकाता के हैं, पुलिन मित्रा जी।
हम्म।
ऐसे कई लोग हैं, कई लोग शामिल हैं और भी कई फ़िल्मों में देखे होंगे उनके साथ एक युगांधर पांडे भी हैं। तो ये सभी हैं। और क्राइम पेट्रोल में लड़की आती है, वो हीरोइन है इसमें, चौरसिया, रागनी चौरसिया है।
अच्छा।
तो और बहुत अच्छे कर्णप्रिय सॉन्ग है और झारखंड में, बिहार में शूट हुई, बहुत जल्दी रिलीज़ होने वाली है।
जी। जी।
तो उसमें मेरा एक थोड़ा अलग सा कैरेक्टर देखेंगे। ऐसे कई फ़िल्में हैं जी।
मतलब डिफरेंट डिफरेंट करेक्टर है आपके आने जो भी।
किसी किसी में पिता का रोल रहा तो किसी में भाई का रहा, किसी में किसी में विलन का रहा।
हम्म।
ज़्यादातर लोग मुझे विलन के रूप में देखने लग गए, लेकिन अब मैं फिर से एक बार पिता के रोल में आ गया।
हम्म।
<laughs> तो ऐसे अभी एक और फ़िल्म बहुत साइन किया हुआ हूँ, श्रीमती की ज़रूरत है, तो उसमें मैं हूँ, संजय मिश्रा जी हैं, ऐसे करके बॉलीवुड की हिंदी फ़िल्म है वो, दो तीन कलाकार और हैं।
हम्म। अच्छा।
और अभी आने वाली एक फ़िल्म रिलीज ये शूट होने वाली है, बॉडीगार्ड नंबर वन, भोजपुरी, एक भोजपुरी एक हिंदी, एक भोजपुरी एक हिंदी, ऐसे हमारा चलता रहता है।
अच्छा। ऐसा क्या?
अच्छा, रिलीज़ का भी कुछ ऐसा ही है।
हम्म,
अगर एक अभी भोजपुरी रिलीज हुई, मालूम हुआ कि तुरंत हिंदी हो गई।
हिंदी हो गई।
एक बार तो ऐसी स्थिति हुई कि भोजपुरी और हिंदी एक ही दिन हो गई रिलीज।
बहुत बढ़िया।
अब मैं फंस गया।
हम्म। हम्म,
वो फ़िल्म थी दरोगा चले ससुराल और डियर वर्सेज ये love is forever, Hansraj Hans ji गाना गाए हैं उसमें।
हम्म, अच्छा।
अब दोनों एक साथ एक ही डेट पे रिलीज हो गई।
एक तो बिहार और एक यहाँ।
हम्म। एक दिल्ली।
अब मैं करूँ तो क्या करूँ? और दोनों निर्माता बोल रहे हैं आइएगा नहीं, मैं कहीं नहीं गया।
हम्म। <laughs> दोनों बहुत बढ़िया।
तो फिर दूसरे दिन सब जगह गया, एक दिन यहाँ गया, फिर उसके बाद बिहार गया, फिर मतलब लेकिन उस दिन नहीं गया।
हम्म।
भाई अब कहाँ जाऊँ? तो ऐसे हमारे साथ होते रहते हैं।
जी।
अब मैं बच्चों को ये बताना भी चाहता हूँ कि अगर करियर बनाना चाहते हैं आर्ट फील्ड में, चाहे वो पेंटिंग का फील्ड हो या एक्टिंग का हो या एक्टिंग से संबंधित, मीडिया से संबंधित और भी चीज़ है, कोई एक चीज़ को तलाशें।
हम्म। हम्म
अब मैं ड्राइंग करीब करीब छोड़ चुका हूँ क्योंकि समय मिलता नहीं है, लेकिन वो लोग मुझे देते ही रहते हैं, तो इससे ज़्यादा मैं काम नहीं कर सकता क्योंकि वो मेरा पैशन है, ये भी मेरा पैशन है।
जी। हम्म। हम्म
दोनों को बैलेंस करना थोड़ा कठिन तो ज़रूर होता है, लेकिन बैलेंस करके मैं चलता रहता हूँ।
जी।
आज भी कार्टून्स हमारे प्रकाशित होते रहते हैं और फिल्में भी प्रकाशित होती रहती हैं।
क्या मनोज पंडित ने कभी बचपन में सोचा था कि वो अभिनेता बनेंगे?
आ, हाँ, एक चीज़ मैं एक बहुत अच्छी बात बता रहा हूँ। बचपन में एक्चुअली मेरे पिताजी इंजीनियर थे और उनकी जो भी पोस्टिंग छोटे-छोटे कस्बाओं में होती रही, तो आप समझ सकते हैं बिहार सरकार में थे और एक ऑफिसर जो होता है उसका थोड़ा रुतबा जैसा होता है, तो रुतबा था।
जी। हम्म।
अब मेरे साथ समस्या ये थी कि जहाँ उनकी ट्रांसफ़र हुई वहाँ सिनेमा हॉल नहीं थे, पर्दे पे सिनेमा आता था।
हम्म। हम्म।
अब पर्दे पे आता था और मैं जाना चाहता था रात में देखने, तो पिताजी के डर के मारे ना तो पियून लोग थे और भी उनके स्टाफ थे, कोई ले नहीं जाते थे।
हम्म। हम्म।
तो मैं कैसे जाता था, ये तो बहुत अजीबो-गरीब घटना है। जहाँ सिनेमा चलता था जिस फील्ड में, उनको बोलता था दुबे अंकल ऐसे ऐसे ऐसे, अरे तो बेटा तेरे लिए तो लाए हैं सिनेमा, तो पापा को आप ही समझाइए, अरे तेरा बाप समझता नहीं है, कोई बात नहीं रात में यहीं रुक जाओ ना, तो बोले खोजेंगे खोजेंगे तो कह देंगे पराठा खा रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
तो कुछ इस तरीके से आ, फिल्म को शौक रहा, हाँ देखता रहा।
मतलब बचपन से आपको शौक रहा है अभिनेता बनने का।
तो मुझे ऐसा लगता था पर्दे पे जब आते थे तो मैं उस चीज़ को देखता था और लगता था मैं कब पर्दे पे आऊँगा।
हम्म। हम्म।
खैर चलिए, तो पर्दे पे तो बहुत बड़ी बहुत बड़ी बात थी।
हम्म।
जब स्टेज शो वगैरह होता था, नाटक वगैरह होता था, तो वहाँ भी थिएटर्स में भी जाने नहीं दिया जाता था। अब सोचिए कैसे जाता हूँगा मैं, दाएं बाएं ऊपर नीचे करके मैं जब जाता था देखने, तो जो अभिनेता अभिनय कर रहे होते थे, उनका अभिनय ख़त्म होता, तालियां जब बजती थी, तो मुझे लगता था कि मैं कब वहाँ चढ़ूँ और मेरे लिए भी ताली बजे, और मैं अगर चढ़ गया तो मार खाऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
और एक घटना भी घटी।
मतलब ये आपके बचपन से ही था अपना हम्म, कलाकार।
अंदर अंदर था। एक बार तो घटना घटी, मैं तो बस स्टेज पे चढ़ भी गया, चढ़ तो गया।
जिस तरीके से आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से फ़िल्म देखने जाया करते थे या स्टेज शो हो रहा है उसको देखने जाया करते थे तो ऐसी कोई यादगार आपको बात बहुत बार बार याद आती हो?
देखिए एक एक बार दशहरा का टाइम था अपने गाँव जहाँ का मैं हूँ, एक्चुअली जहाँ का हूँ वो बहुत पिछड़ा हुआ इलाका था, अब तो ज़िला बन गया।
हम्म। जी। हम्म।
और मतलब नक्सलियों वाला कुछ इलाका रहा।
जी।
सोन नदी के किनारे एक बिजली नहीं होती थी।
हम्म।
लेकिन मेरे पिताजी ट्रांसफरेबल जॉब में थे तो हम गाँव भी जाया करते थे। पिताजी हमेशा अपने गाँव के लोगों से मिलवाते रहते थे कि सबसे मिलो, और आज हम हैं कल नहीं रहेंगे तो सबसे परिचय रहेगा तभी तो।
हम्म। हम्म। तो आप बड़े बेटे थे या फिर?
मैं बड़ा हूँ, छोटा वाला भी इंजीनियर है, दो बहन है हमारी, एक तो झारखंड में है, एक पटना में है।
जी। हम्म।
तो दो सब बच्चे अभी आना जाना करते हैं, दो बच्चे तो विदेश चले गए।
जी। हम्म।
तो बस वो लोग तो कहते तुम बदल दो, हमने क्या बदल दो, अपना व्यवहार बदल दो। हमने मैं व्यवहार बदल दूँगा ना बेटा।
जी सर, जिस तरीके से हमारा मेरा जो प्रश्न था अ, आप आप फैमिली में सबसे बड़े थे और जी।
बहन मेरी दोनों बड़ी हैं, भाई में मैं बड़ा हूँ, एक छोटा भाई है इंजीनियर है अभी सासाराम में।
हम्म।
खैर वो चाहता था क्या भैया तू कलाकार बनो, हालांकि कलाकार वही था।
हम्म। अच्छा, एक्टर वो थे लेकिन हम्म।
हाँ। हम्म, चित्रकार वही था, लेकिन वो कहा कि तू तो पढ़ता भी नहीं है, बकलोल है पढ़ने में।
अच्छा अच्छा अच्छा।
तो मैं अपने भाषा में बोल रहा हूँ, चूँकि बिहार का रहने वाला हूँ।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हम लोग क्या करें, तो पापा तो तुमको इंजीनियर बनाना चाहते तो बन ही नहीं सकता, तुमको मैथ ही नहीं आता है, मैथ तो मुझे आता है, तो ऐसा कर तू ड्राइंग सीख, ड्राइंग कर, मैं पिताजी का सपना पूरा करता हूँ।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
आज मेरा छोटा भाई इंजीनियर है, और जो जिस पोस्ट पे फादर थे उस पोस्ट पे है, और मैं मैं वही किया।
अच्छा। हम्म।
छोटी वाली बहन मतलब बड़ी बहन है, छोटी वाली बहन पेंटिंग वगैरह का ये ला के देती थी, करना रहे जो भी है बाबूजी से हम समझ लेंगे। तो मैं उन लोग का सपोर्ट रहा। और लेकिन पिताजी चाहते थे कि इंजीनियर बने, नहीं संभव नहीं हुआ।
आज
मैं मैं बना, अब फिल्मों में इंजीनियर बन जाता हूँ, <laughs> डॉक्टर भी बन जाता हूँ, कई चीज़ें बन जाता हूँ।
बिल्कुल सही बात है। मतलब अभिनेता होकर के सारे सपने पूरे कर सकते हैं।
जी, लेकिन अभी वो देखने के लिए पिताजी अब नहीं है हमारे, लेकिन उनको याद करता रहता हूँ।
नहीं रहे।
तो फिल्मों का सफ़र तो ऐसे ही रहा। और जब मेरी फिल्म आई और जब लोगों ने देखा, जिस दिन देखा
हम्म।
उस दिन लगा कि मेरा सपना पूरा हो गया, अब क्या करना चाहिए। खुशी के आंसू भी आए, मैं पर्दे पर भी आया, पोस्टर पर भी आया, अब कई जगह मैं जाता हूँ, अभी भी जाता हूँ तो लोग मुझे एक्टर मानने को तैयार नहीं होते, लगता ही नहीं हूँ।
सर एक कैरेक्टर में आप बहुत फेमस हुए थे बाबूजी करके, वो कौन सी फिल्म है?
वो लव और राजनीति।
जी जी अच्छा।
जी, उसमें मैं अंजना सिंह के पिताजी के रोल में हूँ और उसमें गाना बहुत पॉपुलर हुआ और उसके राइटर अखिलेश पांडे जी हैं और हमारे जो गुरु कहिए, कहते हैं ना कि वो गॉड फादर कौन है, वही हैं अखिलेश पांडे।
हम्म अच्छा। जी, अखिलेश पांडे।
उन्होंने शीशा से बाहर से देखा, वो आज तक पकड़े हुए।
हम्म। जी। तो सर जिस दर्शकों को क्या कहना चाहेंगे आप, अगर इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहे अभिनेता के क्षेत्र में, तो ड्राइंग के में आप बता ही चुके हैं, कलाकार के क्षेत्र में बता ही चुके हैं, तो अभिनेता या सिंगर, डांसर, टी इन पर क्या मैसेज देना चाहेंगे आप?
देखिए, जो भी कलाकार हैं, कलाकार तो कोई भी हो सकते हैं।
हम्म।
हाँ, कलाकार हर कोई, आप भी हैं, ये भी है, वो भी, वो भी है, लेकिन वो आपके अंदर का आर्ट कौन निकाल रहा है, कैसे निकल रहा है, ये महत्वपूर्ण है।
जी। हम्म।
और जब निकालते हो तो आपके अंदर आपको खुद पता है कि हम क्या कर सकते हैं। आपको हेजिटेशंस नहीं होनी चाहिए, डर नहीं होने चाहिए, किसी से शर्म नहीं होनी चाहिए।
जी।
कोई गलत काम आप नहीं कर रहे हैं। आर्ट, कला जोड़ रहे हैं, कला सबों को जोड़ती है, ना कि तोड़ने का काम करती।
जी।
तो जब वो जोड़ने का काम करता है तो आप ऐसे महान काम कर रहे हो।
जी।
अब रह गया, आप सोच रहे हैं कि मैं अब उस शिखर तक पहुंचूं, तो वो शिखर तक सब लोग नहीं पहुंच पाते हैं, लेकिन जहां पहुंचते हैं वहां और कोई नहीं पहुंच पाता। आप जहां पहुंचोगे वहां दूसरे कोई नहीं पहुंच पाते। आप अपने आप को खुद ही समझो कि हम हमसे सुपीरियर तो हैं, लेकिन जो मैं कर रहा हूँ वो नहीं कर रहा, वो हमें देख रहा है, हमको देख के इंटरटेन कर रहा है, अपनी थकान को दूर कर रहा है, अपने मनोरंजन कर रहा है, अपने और चीज़ों को भूलता है। हम बहुत बड़ा काम करते हैं चित्र के द्वारा या अभिनय के द्वारा या डांस के द्वारा या कॉमेडी के द्वारा।
जी।
हम लोगों के दिल में जाके बसते हैं। ये बहुत बड़ा काम है। पैसे कमाना नहीं कमाना सेकेंडरी है, प्राइमरी है कि आपने क्या लोगों के बीच में कमाया।
जी।
आप चले भी जाओगे, अब तो चले गए, दिलीप कुमार चले गए, देखते हैं रफ़ी साहब चले गए,
जी जी बिल्कुल, लेकिन आज भी बसे हुए हैं लोगों के दिलों में। हम्म, लेकिन आज भी उनके गाने चल रहे हैं।
डांसर जो थे वो आ, माइकल जैक्सन चले गए, नहीं आज भी हम लोग हिलाते रहते हैं।
माइकल जैक्सन हो गए, उनका नाम बिल्कुल।
तो मतलब ये सब अमर कृतियां हैं। जो आर्ट जो है ना, एक पारंपरिक चीज़ तो है ही, लेकिन ये अमर कर देने वाली चीज़ें हैं। बशर्ते आपको अपने लगन, ईमानदारी और निष्ठा के साथ बिल्कुल और बिल्कुल काम की ओर ही ध्यान देना है, ना कि और किसी चीज़ पे ध्यान देना है। जहाँ किसी चीज़ पे ध्यान देंगे।
जी। धन्यवाद सर हमसे बात करने के लिए।
सर धन्यवाद, सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। और बहुत अच्छा लगा। और आप लोग कलाकार बनना चाहते हैं तो बिल्कुल बनिए, और डांसर बनना चाहते हैं बनिए, लेकिन एक चीज़ को ध्यान रखिए, अपने बड़ों की बात हमेशा मानिए। वो जब भी बोलेंगे वो सही ही बोलेंगे।
जी।
तो जैसा कि आपने देखा अभी हमारे साथ मनोज पंडित जी हैं और उन्होंने बहुत सारी जानकारी दी हमारे दर्शकों को, जो लोग इस फील्ड में आगे बढ़ना चाहते हैं बढ़ें। बहुत बहुत शुभकामनाएं हमारी। फिर आऊँगा किसी खास मेहमान के साथ, देखना ना भूलें फेस टू फेस। मैं हमवीर सिंह, Media Nai subah, गाजियाबाद।